आज का ये दिवस लोक तंत्रे की एक महान परंपरा का महत्मपुन दिवस है शत्रवी लोकसभा ने पांच वर्ष देश सेवा में जिस प्रकार से अनेक वीद महत्मपुन निल्नाय किये अनेक चुनोतियों को सबने अपने सामर्थ से देश को उची दिशा देने का प्रयास एक प्रकार से आज का दिवस हम सब की उन पांच वर्ष की वैचारी क्यात्रा का कि राष्ट्र को समर्पित उसमय का कि देश को फिर से एक बार कि अपने संकल्पों को राष्ट्र के चरणों में कि समर्पित करना यह आफसर है यह पांच वर्ष देश में रिफार्म, पर्फार्म एंड ट्रांस्फोर्म यह बहुत रहर होता है कि रिफार्म भी हो पर्फार्म भी हो और हम ट्रांस्फोर्म होता है अपनी आखों के सामने देख पाते हो एक नया विश्वास भरता हो यह अपने आप में 17 लोकसभा से आज देश अनुभव कर रहा है और मुझे पक्का विश्वास है कि देश 17 लोकसभा को जरूर आश्रिवाद देता रहेगा इन सारी प्रक्रियाओं में सदन के सभी मानिय सदस्यों का बहुत महत्पपुन रोल रहा है बहुत महत्पपुन भूमी का रही है और यह समय है कि मैं सभी मानिय सांसदों का इस ग्रू के नेता के नाते भी और आप सब के साथी के नाते भी आप सब का अभिनंदन करता हूं कि विशेश रुपे कि आदे नियंद्यक जी मैं आपके प्रति भी रजय से बहुत बहुत आभार व्यक्ते करता हूं पांचों वर्ष कभी-कभी शुमित्रा जी मुक्त हाश्य करती थी लेकिन आप हर पल आपका चहरा मुस्कान से भरा रहता था यहां कुछ भी हो जाए लेकिन कभी भी उस मुस्कान में कोई कमी नहीं आई अनेक भी परिस्थित्यों में अपने भावति संतुलिक भाव से और सच्चे अर्थ में निश्वक्ष भाव से इस सदन का मारदर्शन किया सदन का नेत्र तो किया मैं इसके लिए भी आपकी भूरी भूरी प्रसमुशार बता है आक्रोश के पल भी आए आरोप के भी पल आए लेकिन आपने पूरे धार्य के साथ इन सभी सित्यों को समालते हुए और एक सूजबूज के साथ आपने सदन को चलाया हम सब का मारदर्शन किया इसके लिए भी मैं आपका भारी हूँ अधरिने सभापतिगी इस पांच वर्ष में इस सदी का सबसे बड़ा संकट पूरी मानव जातने जेला कौन बचवेगा कौन बचपाएगा कोई किसी को बचा सकता है के नहीं बचा सकता ऐसी वो अवस्था थी ऐसे मैं सदन में आना ये भी अपना घर छोड़के निकलना ये भी संकट का काल था उसके बाद भी जो भी नहीं व्यवस्था है करनी पड़ी आपने उसको किया देश के काम को रुकने नहीं दिया सदन की गरिमा भी बनी रहे और देश के आवश्यक कामों को जो गती देनी चाहिए वो गती भी बनी रहे और उस काम में सदन की जो भूमी का है वो रती भर भी पीछे न रहे इसको आपने बड़ी कुसलता के साथ समाला और दुनिया के लिए गुधान के रुक में अधर ये सभापती जी मैं मानिय सांसदों का भी इस बात के लिए एक बार आभार वेक्त करना चाहता हूं कि उस कालखन में देश की आवश्रक्ताओं को देखते हुए सांसद निधी छोड़ने के प्रस्ताव मानिय सांसदों के सामने रखा और एक पल के विलंब के बिना सभी मानिय सांसदों ने सांसद निधी से मुख्ष इतना ही नहीं एक देश वासियों को पॉजिटिव मेसेज देने के लिए अपने आचरन से समाज को एक विश्वास देने के लिए सांसदों ने अपनी सेलरी में से तीस प्रतिशत कटोती का निर्णे समने खुद ने किया ताकि देश को भी विश्वास हुआ कि ये सबसे पहले छोड़ने वाले लोग है और अधर्णिय सभापति जी हम सभी सांसद बिना कारण साल में दो बार हिंदुस्तान के मिडिया के किसी ने किसी कौने में गाली खाते रहते थे कि ये सांसदों के इतना मिलता है और केंटिन में इतने में खाते हैं बाहर इतने में मिलता है केंटिन में इतने में मिलता है यहाने पतानी बार नोट लिए जाते थे आपने निर्णे किया सब के लिए समान रेट होंगे केंटीन में और सांसदों ने कभी भी विरोध नहीं किया शिकायत भी नहीं किया और सभी सांसदों कि बिना कार लितनी फजेत करने वाले लोग मजे लेती थे उससे हम सब को आपने बचा लिया इसके लिए भी मैं आपका आभार वेखे करता हूँ आदेने सभा पती दी ये बात सही है कि हमारे कई लोग सभा के चाहे 17 भी हो 16 भी हो 15 भी हो संसद का नया भवन होना चाहिए इसकी चर्था सबने की सामोई ग्रूप से की एक स्वर से की लेकिन निर्णे नहीं होता था ये आपका नित्तु तो है जिसने निर्णे किया चीजों को आगे बढ़ाया सरकार के साथ लेकिन बिटिंगे की और उसी का परणाम है कि आज देश को ये नया संसद भवन प्राप्त हुआ है अधेने सभापति जी एक संसद के नए भवन में एक विरासत का आउंस और जो आज़ादी की पहली पल थी उसको जीवनत रखने का हमेशा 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 हमारे मारदर्श्य गूप में ये संगोल को यहां स्थापित करने का काम और अब प्रतिवर्स उसको सरिमोनियल इवेंट के रुप में उसको हिस्चा बनाने का एक बहुत बड़ा काम आपके नेत्रुतों में हुआ है जो भारत की आने वाली पीडियों को हमेशा हमेशा हमें आज़ादी की उस प्रसम पल के साथ जोड के रखेगा और आज़ादी की वो पल क्यों थी हमें वो याद रहेगा तो देश को आगे ले जाने की वो प्रणा भी बनी रहेगी उस पवित्र काम को आपने किया है आदर्णिय सभापती जी ये भी सही है कि इस कालखन में जी ट्विंटी की अध्यक्स्ता का भारत को मिली भारत को बहुत सम्मान मिला देश के हर राज्य ने अपने अपने तरीके से विश्व के सामने भारत का सामर्थ है और अपने राज्य की पहचान बहुत खुभी प्रस्टूत की जिसका प्रभाव आज भी विश्व के मन पर है उसके साथ आपके नेत्रुतों में जी ट्विट्टी के तरह पी ट्विट्टी का जो सम्मेलन हुआ और विश्व के अने एक देशों के स्पीकर्स यहां आए और मदर अब डेमोक्राशी भारत किस महान परंपरा को लेकर के किस डेमोक्राटिक बेल्यूज को लेकर के सदियों से हम आगे बड़े हैं ववस्ताएं बदली होगी लेकिन डेमोक्राटिक मन भारत का हमेशा बना रहा है उस बात को आपने विश्व के स्पीकर्स के सामने बख्खुवी प्रस्तुत की और भारत को लोक्तांत्री की बवस्ताओं में भी एक प्रतिष्ठा प्राप्त कराने का काम आपके नेत्रूत में हुआ आदेने सभापती जी मैं एक बात के लिए आपका विश्व सभिन्हंदन करना चाहता हूं शायद हमारे सभिमानिय सांसदों का और मीडिया का भी उस तर्ब ध्यान नहीं दया है हम सम्भिदान सदन जिसको कहते हैं जो पुरानी सवसद जिसमें महापुरुषों के जन्म जन्ति निमित उनकी प्रतिमा को उस पचड़ाने के लिए हम लोग इकतर आते हैं लेकिन वो एक दस मिनिट का इवेंट होता था और चले जाते थे आपने देश भर में इन महापुरुषों के लिए वक्तुर्त्वसपर्धा निबंद्वसपर्धा का एक अभियान चड़ाया उसमें से जो बेस्ट ओरेटर होते थे और बेस्ट ऐसेज होते थे हर राजय से दो दो बालक उजदिन दिल्ली आते थे और उस महापुरुष की जन्मजाइनती के समय पुस्परवर्था के समय वो मुझूद आते थे देश के नेतावों के और बांध में वो पुरा दिन भर रह करके उस पर अपना व्याख्यान देते थे बे डिली के ऑलने सान पर जाते थे वो सांसद की गतिवीदियों को समगते थे याने अपने यह निरंतर प्रक्रिया चला करके देश के लाखों विद्यार्थियों को भारत की सौंसदिये परंपरा से जो़ने का बहुत बड़ा काम पिला और यह परंपरा ये आपके खाते में रहेगी और आने वाले समय में हर कोई बड़े गर्व के साथ इस परंपरा को आगे बढ़ाएगा, मैं इसके लिए भी आपका आभिदेंदन करता हूँ आदर नियत्यक जी समसद की लाइबरेरी जिसको उप्योग करना चाहिए वो कितना कर पाते थे वो तो मैंने कह सकता हूँ लेकिन आपने उसके दर्वाजे सामान्य व्यक्ति के लिए खोल जान का ये खजाना परंपराओं की विरासत उसको आपने जन सामान्य के लिए खोल करके बहुत बड़ी सेवा की है मैं इसके लिए भी आपका रुदय से अभिनंदन करता हूँ पेपरलेस पार्लमेंट डिजिटलाइजेशन आपने एदुनिक टेकनलोजी हमारी व्योगस्ता में कैसे बने शुरू में कुछ साथ्यों को दिक्कत रही लेकिन अब सब इसके आदी हो गए हैं सब मैं देखता हूँ जब यहां बैटे हैं तो कुछ कुछ करते रहते हैं तो आपने आपने एक बहुत बड़ा काम आपने किया है यह एक स्थाई विवस्ता हैं आपने दिर्मान की हैं मैं इसके लिए आपका बहुत आभार बेक्ते करता हूँ आदरनी अतिक जी आपकी कुछलता और इमान्य साउंसदों की जागुरुकता उन्स सब का सयुक्त प्रयास मैं कह सकता हूँ कि जिछके कारण 17 भी लोगसभा की प्रोडक्टिविटी करीम 97 प्रसंट रही है 97 प्रोडक्टिविटी अपने आप में प्रसंदता का विशे हैं लेकिन मुझे विश्वास है कि आज जब 17 भी लोगसभा कि हम समाप्तिक की तरब बढ़ रहे हैं तब एक संक्तिल पर लेकर के 18 भी लोगसभा प्रारम होगी कि हम हमेशा सत्व प्रतिशत से जादा प्रोडक्टिव वाली हमारी गातारी वाली अर उसमें भी साथ सत्रम सो प्रतिशत से भी जादा प्रोड़क्टिविटी वाले रखे यह भी और मैंने देखा आपने रात-रात बैट-बैट करके भी हर सांसदों के मन की बात को आपने सरकार के धान में लाने का भरपूर प्रयास किया मैं इन सभलता के लिए सभी मानने सांसदाओ का और सभी फ्लोर लीडर्स का भी रुदैश्य आभार और अभिनन्दन वेक्त करता हूँ पहले सत्र में 17 भी लोक्षभा के पहले सत्र में दोनों सदन ने 30 विध्यक पारिद की थे यह अपने आप में रेकोर्ड है और एक नएने बेंचमार्क सवत्रभी लोक्षभा ने बनाए है अधनी अधिक जी हाजहादी के पच्चतर वर्ष पुरा होने का उत्सव हम सब को कितना बड़ा सवभागी मिला कि ऐसे अवसर पर हमारे सदन्य अत्यंद महत्वण कामों को नेत्रुत्व किया हरस्थान पे हुआ यह भी अवसर इसी समय इसी सदन को मिला है इसी सभी मानने सामसदों को मिला है और समिधान कि जो भी जिम्यवारिया उसके शुरुवात इहां से होती है और उनके साथ जुड़ना आई अपने आप में बहुत बड़ी प्रेरख है आदरिया देख जी और इसमें भी सदन के सभी साथ्यों ने बहुत ही उस्तम मारदर्शन किया है अपने हिसेदारी जताई है और देश हम सम्तोष से कह सकते हैं कि हमारी अनेक पीडिया जिन बातों का इंतजार करती थी ऐसी बहुत से काम इस सत्रहभी लोग सभागे माध्यम से पूरे हुए पीडियों का इंतजार खत्रों का अनेक पीडियों ने एक समिधान इसके लिए सपना देखा था लेकिन हर पल वो समिधान में एक दरार दिखाई गेती थी एक खाई नजराती थी एक रुकावा चूपती थी तेकि इसी सदन धारा तीन सो शट आर्टिकल तीन सो शटार के समिधान के पूर्ण रूप को उसके पूर्ण प्रकास के साथ उसका प्रगजी करह हुआ और मैं मानता हूं जब समिधान के 75 वर्ष हुए हैं जिन जिन महापुरुस्वा ने समिधान को बनाया है उनकी आत्मा जहां भी होगी जिरूर हमें आशिरवाद देते होगे ये काम कि श्मीर के भी जमु कश्मीर के लोगों को सामाजी ग्णाय से बंचीत रखा गया था आज हमें संतोस हैं कि सामाजी ग्णाय का जो हमारा कमिट्मेंट है वो हमारे जम्मी किश्मीर के भाई भेनों को भी पहुचा करके हम आज एक संतोस के अनुरूती कर रहे हैं अधर्णिय अध्यक जी आतंकवात नासूर बनके देश के सीने पर गोलियां चलाता रहता था माभारती की धरा आए दिन रक्तरंजीत हो जाती थी देश के अनेक बीद होनहार लोग आतंकवात के कारण बली चड़ जाते थे हमने आतंकवात के विरुत सक्त कानून बनाए इसी सदन ने बनाए मुझे पक्का विश्वास है कि उसके कारण जो लोग ऐसी समस्याओं का जूजते हैं उनको एक बल मिला है मांसिक रुप के उनकों चाहां कॉन्फिणस बढ़ा है और भारत को पुन रुप से आतंकवात से मुक्ति का उसमें एक ऐसास हो रहा है और वो सपना भी सिद्ध होके रहेगा हम 75 साल तक अंग्रेजों की दिवी दंड सहिंता में जीते रहे हम गर्व से कहेंगे देश को नई पीड़ी को कहेंगे आप अपने पोते पोती को कह सकेंगे गर्व से कि देश 75 साल भले दंड सहिंता में जीया लेगन अब आने वाली पीड़ी न्याय सहिंता में जीया और यही सक्ता लोग कंता है आदर निया देख जी मैं आपका एक बात के लिए और अभिनेंदर करना चाहूंगा कि नया सदन इसकी भव्यता वगेरे तो है ही लेकिन उसका प्रारंब एक ऐसे काम से हुआ है जो भारत की मूलभूत मानेताओं को बल देता है और वो नारी शक्ति बंदन अधिनी है जब भी इस नये सदन की चर्चा होगी तो नारी शक्ति बंदन अधिनीयम इसका जिक्र फुक्र करते है जने एक और भले ही वो थोटा सत्र था लेकिन दुरगामी दिनरव करने वाला सत्र था इस नये सदन की पवित्रकता का एहसांस उसी पल शुरू हो गया था जो हम लोगों को एक नई शक्ति देने वाला है और उसी का परणाम है कि आने वाले समय में जब बहुत बड़ी मात्रा में यहां हमारी मात्राए बहने बैठी होगी देश गवरों के अनुक्राइज तीन तलाग कितने उतार चड़ाओ से हमारी मुस्लिम बहने इंतजार कर रही थे अधालतों ने उनके पक्षमें निर्णे किये थे लेकिन वो हक उनको प्राप्त नहीं हो रहा थे मजबूरियों से गुजारा करना पर रहा है कोई प्रकट रूप से कहें कोई अप्रकट रूप से कहें लेकिन तीन तलाग से मुक्ति का बहुत महत्वपुन और नारी शक्ति के सम्मान का काम सत्रहवी लोकसभा ने किया है सभी मान्य साउसत उनके विचार कुछ भी रहे हो उनका निर्णे कुछ भी रहा हो लेकिन कभी ने कभी तो कहेंगे कि हां इन बेटियों को न्याय देने का काम भी करने करमें हम वहाम पीडियों से होता या न्याय हम पुरा किया है और वो बहने हमें आशिरवाद दे रहे हैं। आधनी अध्यक जी, आने वाले 25 वर्ष हमारे देश के लिए बहुत महतब है। यह बन चुका है, पटीस साल वो हैं, जो देश इच्छिज परिणाम प्राप्त करके रहेगा। चाहे स्वदेशी आंदोलन हो, चाहे सत्याग्रह की परंपरा हो, चाहे नमक का सत्याग्रह हो। उच समय तो घटनाई छोटी लगती थी। लेकिन 1947 वो पटीस साल का कालखन उसने देश के अंदर वो जजवा पैदा कर दिया था। हर व्यक्ति के दिल में वो जजवा पैदा कर दिया था, कि अब तो आजाध होके रहा है। मैं आज देख रहा हूँ कि देश में वो जजवा पैदा हुआ है, हर गली महलने में हर बच्चे के मूँ से निकला है, कि पटीस साल में हम विक्सित भारत बना कर दिया है। इसलिए ये पटीस साल मेरी देश की युवा श्रक्ति के अत्यनत महत्पुन का अलखन है। और हम में से कोई ऐसा नहीं होगा, जो नहीं चाहता होगा, कि पटीस साल में देश विक्सित भारत बने। हर किसी का सपना है, कुछ लोगों ने सपने को संकल बना लिया है, कुछ लोग शाहिए संकल बनाते देर हो जाएगी, लेकिन जूड़ना जहरेक होगा। और जो जूड़ भी नहीं पाएंगे और जी भी थोंगे, तो फल तो जुरूब खाएंगे, ये मेरा अधर नियतिक जी, ये पांच वर्ष युवाओं के लिए बहुत ही अइतिहासिक कानून भी बने हैं। व्यवस्था में पारदर्सी का लाकर युवाओं को नए मोके दिये गए हैं। पेपर लीग जैसी समस्या जो हमारी युवाओं को चिंतित करती थी, हमने बहुती कठोर कानून बनाया है। ताकि उनके मन में जो सवाल या निसान था और उनको व्यवस्था कि प्रति उनका गुस्सा था। उसको एड्रेस करने का सभी मानिय सांसदों ने देश के युवाओं के मन के भाव को समझ करके बहुती महत्वपुन नेने किया है। आधनिय देख जी, ये बात सही है कि कोई भी मानवजात अनुसंधान के बिने आगे नहीं बढ़ सकती है। उसको नित्य परिवर्तन के लिए अनुसंधान अनिवाद्य होते हैं। और मानवजात का लाखो साल का इतिहास गवा है कि हर काल फे अनुसंधान होते रहें, जीवन बढ़ता चला गया है, जीवन का विश्तार होता गया है। इस सदने विधिवत रूप से कानुनी विवस्था खड़ी करके अनुसंधान को पोच्छान देने का बहुत बढ़ता है। देशनल विशर्च फाउंडेशन ये कानुन आम तोर पर रोजमरा की राजनिती की चर्चा का विशर्च बन नहीं पता है। लेकिन इसके परणाम बहुत दुर्गामी होने वाले हैं। और इतना बड़ा महत्वण काम ये सत्रह भी लोग सभाने किया है। वो जब पक्का विश्वास है देश की वाशक्ती है। इस व्यवस्था के कारण दुनिया का रिशर्च और का एक हब हमारा देश बन सकता है। हमारा देश की वाखे टालेंट ऐसी है। आज भी दुनिया की बहुत कंपनी ऐसी हैं जिनके इनोवेशन के काम आज भी भारत में हो रहे हैं। लेकिन ये बहुत बड़ा हब बनेगा। यह मेरा पुरा विश्वास है। अधनिय अध्यक जी। 21 सदी में हमारी बेसिक नेट्स पुरी थारा बदल रही है। कल तक जिसका कोई मुल्य नहीं था कोई ध्यान नहीं था वो आने वाले होगे। बहुत अमुल्य बन चुका है। जैसे डेटा पुरी दुनिया में चर्चा है। डेटा का सामर्थे क्या होता है। हमने डेटा प्रोडेक्शन बिल लाकर के पूरी भावी पीडी को सुरक्षीत कर दिया है। पूरी भावी को एक नया सस्त्र हमने उसके हाथ पर दिया है। जिसके आधार पर वो अपने भविश को बनाने के लिए इसका सही इस्थवाल भी करेंगे। और डिजिटल परस्टल डाटा प्रोडेक्शन एक्ट यह हमारी 20 सदी की पीडी को और दुनिया के लोगों को भी भारत के इस एक्ट के प्रतिरूची बनी हुई है। अपने अपना नहीं नहीं व्यवस्तान उकुल करने के लिए प्रयास को रहे है। और ड्याटा का उप्योग कैसे हो उसकी भी उसमें गाइडलाइन से है। अने एक प्रकार से प्रोटेक्शन का पूरा प्रमंद करते हुए इसका सामर्थ कैसे आए। जिस डेटा को लोग को गोल्ड माइन कहते हैं। न्यू ओई कहते हैं। मैं समतना वो सामर्थ है। भारत को प्राप्त हो और भारत इस शक्त के इसलिए विशेथ हैं। क्योंकि विवीद्रताओं से भरा हुआ देश है। हमारे पाथ जिस प्रकार की जानकारिया और हमारे साथ जुड़े हुआ डेटा जो जनरेट होता है। सिर्व हमारे रेलवे प्रसेंजर्स का डेटा को देख ले। जुनिया के लिए बहुत बड़ा संस्वधन का भीशेख बन सकता है। उसकी ताकत को हमने पहचान करके इस कानूरी ववस्ता को दिया है। आदनिया अदेख जी जल थल नब इस सद्यों से इन शेत्रों की चर्ता चली है। लिगे लाब समद्री शक्ति और स्पेश की शक्ति और साइबर की शक्ति है। एक ऐसी त्रीवीश शक्तियों का भुकाबला करने का अवश्रक्ता उखड़ी हुई है VERYN अर विश्व जीष प्रकार के संक्रणों से गुजर रहा है। और विश्व जीष प्रकार की विचारे प्रभावत प्यदा करने का प्रयात कर रहें तब इन खेत्रों में हमें सकारात्मक सामर्थ भी पैदा करना है और नकारात्मक शक्तियों से अपने आपको हर चुनोत्रियों को चुनोत्र लेने का सामर्थ भी बनाना है और उसके लिए आवशक स्पेस से जुड़े रिफॉम्स बहुत अनिवार्य थे और बहुत दुर्गामी दृष्टी के साथ स्पेस के रिफॉम का काम हमारे यहां हुआ है अधनियत्यक जी देश ने जो आर्थिक रिफॉम किये हैं उसमें सतरवी के लोग सभागे सभी मान्य सांसदों कि बहुत बड़ी भूमी का रही है बीते वर्षों में हजारों कम्प्लाइंसिस बेवजय हम जन्ताचे नार्थन को ऐसी चुझों उल्जाय रखा यह गवनन्स की एक ऐसी विक्षित वेवस्ता है विक्षित हो गई उसमें से मुक्ति दिलाने का बहुत बड़ा काम हमारे यहां हुआ है और इसके लिए भी यह सदन का बेनाफारी यानि इस प्रकार के कम्प्लाइंसिस के बोज में सामानी वक्ति तो दब जाता है और मैंने तो एक बार लाल के लिए से भी कहा था हम जब मिनिमम गवर्मेंट मैक्सिमम गवर्नस कहते हैं मैं दिल से मानता हूँ कि लोगों की जिन्दगी में से जितना जल्द सरकार निकल जाए उत्रा ही लोग तंतर का सामर्कत बढ़िए रोज मरा की जिन्दगी में हर डगर पर एक सरकार टांग क्यों वड़ा है हां जो अभाव में हैं उसके लिए सरकार हर प्रण मोजूद हो लेकिन सरकार का प्रभाव उसकी जिन्दगी को ही रुकावट बना दें ऐसी लोग तंतर नहीं हो सकता है और इसलिए हमारा मकसद है सामान ये मानवी की जिन्दगी से सरकार जितनी हड़ जाए कम से कम उसके जिन्दगी पर सरकार का नाता रहे वैसा समरुद्ध लोग तंतर दुनिया के सामने हमने आगे बढ़ाना चाहिए उस अपने को पूरा करेंगे आधानियस अध्यक जीट, Companies Act, Limited Liability Partnership Act, साथ से अधीक, गैर जरूरी कानूनों को हमने हटाया है इसके लिए यह बहुत बड़ी आवश्यक्ता थी क्योंकि अब देश को आगे बढ़ना है तो बहुत सारी रुकावाटों से भारान अपड़ेगा हमारे कई कानूं तो ऐसे है छोटी-छोटे कानूं से जेल भर्दवस यहां तर की फैक्टरी है और उसके सौचाले को छे मेने में एक बार अगर वाईट वास नहीं किया है तो उसके लिए जेल थी कि वो कितनी बड़ी कंपनी का मालिक क्यों नहीं हो अब यह जो एक प्रकार की जो अपने आपको बड़े लिप्ट लिबरल कहते हैं उन लोगों की आइडियोलोजी और देश में ये तुमार साही का जमाना उन सानों से मुक्ति दिलाने का हमें भरोसा होना चे वह वह करेग है आग लोगों के गरों में लिप्ट होती है वो सोसाइटी फैट वाले लोग अपने लिप्ट रिखे पर विपर करते ही है जी हर चीज कर लेते हैं तो यह जो समाज पर नागरिक पर भरोसा करने का काम बहुत तेजी से बढ़ाने का काम सत्रह भी लोग सभाने किया है और करने का काम किया है जो मैं कया है छोटी शोटी बात में जेल में डाल देना यह डी क्रिमिलाइज करके हमने नागरिक को ताकत दी है वो इसी सदन ने किया है यही मान्य सामसदों ने किया है कौड की चक्कर से जिन्द्गी बचाने की बहुत महत्वपून काम कौड के भार विवारों से मुक्ति उस दिशा में एक महत्वपून काम मध्यस्ट्रगा कानून उस दिशा में भी इसी मान एक साथ्षदों ने बहुत बड़ी भूमे का अधा कि जो हमेशा होश्य होश्य परता है किनारे परते जिन को कोई पूस्ता नहीं था सरकार होने का उनको एहसास हुआ है हाँ सरकार है हम जब कोविड में मुफ्त इंजेक्शन मिलता था उसको भरोसा होता था चलिए जहान बज़ गई सरकार होना का उसको एसास होता है और यही तो सामान्य मानवी के जिन्दगी में भहुत आवश्यक होता है वह असाहत अनुफवत क्या होगा यह सिद्धी पादा नहीं होनी चाहिए ट्रांसजेंडर समुदा आए अपमानित मैसुस करता है और जब बार बार वह अपमानित होता था तो उसके अंदर भी विक्रुतियों के संभावना बढ़ती रहती थी और ऐसे विश्यों से सब लोग दूर भागते थे सत्रवी लोग सभागे सभी मानने सामसदों ने ट्रांसजेंडर्स के पती भी संभेदना जताई और उनके जीवन में भी बहतरीन जिंगी बने और आज दुनिया के इंदर जब भारत ने ट्रांसजेंडर के लिए किये हुए काम है जो नेने किये इसकी चर्चा है दुनिया को बड़ा जब हम कहते हैं हमारे इवन हमारे माता बहनों के लिए प्रेग्नेंसिंग लेग्षभी स्विक्टी डिलीवरी के समय के छुट्टी दुनिया के सम्रुद्द देशों को भी अश्वर होता है अच्छा यहांने यह प्रोग्रेसिव निनाय यहीं पर हुए है इसी सत्रह हुए लोग सभा में हुए है हमने ट्रांस जेंडर को पहचान दी है अब तक करीब 16-17,000 ट्रांस जेंडर को अइडिन्टी कार दिया गया है ताकि उनके जीवन को और मैंने देखा आप तो मुद्रा यह उजना से पैसे लेकर के छोटा-पोटा वो बिद्नेस करने लगी वो कमाने लगी है पद्मा एवोड हमने ट्रांस जेंडर को दिया है एक सम्मान की जि जिन्दगी आदरी अद्यक जी बहुत बिकट काल में हमारा समय गया क्योंकि डेड़ दो साल कोवीड ने हमारे पर बहुत बड़ा जबार लेकिन उसके बावजुद्भी सत्रवी लोकसभा देश के लिए बहुत उपकारक रही है बहुत अच्छे काम किये हैं लेकिन इसमा अगर आज वो हमारे बीच होते ता अज इस बिजाइस हमारे में मौजूद होते लेकिन बीच में ही कोवीड की कारण हमें हमें बहुत होनार सात्यों को खोना पड़ा उसका दुख हमेशा हमेशा हमारे रहेंगे अदरी अद्यक देखे सत्रवी लोकसभा का यंतिम شत्रव और अंतिम फ़वर ही समझ लीजिए है लोक तंत्रव और भारत की यात्रा अनंत है अनेक और यदेश किसी परपच के लिए है उसका कोई लक्ष है पूरी मानवजात के लिए आश्री अर्विंदो ने देखा हो जाय स्वामी विवेका नंजे ने देखा है लिकिनाच उन शब्दों में उस वीजन में सामर्थ हो था वो हम आखों के सामने देख पा रहे हैं दिनिया जिस प्रकार से भारत के महत्मय को स्विकार कर रही है भारत के सामर्थ को स्विकारने लगी है और उसको इसी आत्रा को हमें और स्वक्तिय के साथ आगे बढ़ाना है अधरनी अध्यक जी चुनाव बहुत दूर नहीं है कुछ लोगों को थोड़ी गवराट रहती होगी लेकिन ये लोगतंदर का सहच आवश्यक पहलू है हम सब उसको गर्व से सुकार करते हैं और मुझे विश्वाथ है कि हमारे चुनाव भी देश की शान बढ़ाने वाले लोगतंदर की हमारी जो परंपरा है पुरे विश्व को अचंबित करने वाले अवश्य रहेंगे ये मेरा पक्का विश्वाथ है अधिने अधिक जी मैं सभी मान्य साउसदों का जो सहयोग मिला है जो निरने हम कर पाए है और कभी-कभी हमले भी इतने मज़ेदार हुए है कि हमारे भीतर की शक्ती भी खिल करके निकली है और मेरा तो परमात्मा की गुर्पा रही है कि मुझे जो चुनोती आती है तो जड़ा और आनन दाता है हर चुनोती को हम सामना करपाए है बड़े आत्म इस्वाथ और विस्वाथ के सादम चले है आज राम मंदीर को ले करके इस सदन ने जो प्रस्ताव पारित गिया है विदेश की भावी पीजी को इस देश की गुल्यों पर अरवर्थ करदे की संवेधानिक शक्ती देगा यह सही है कि हर किसी में यह सामर्त नहीं होता है कि ऐसी चिज़म है तो कोई हिम्मत दिखाते हैं कुछ लोग मैदान छोड़के भाग जाते हैं लेकिन फिर भी भविश्य के रेकोर्ड को देखेगे तो आज जो व्याख्यान बहुए हैं जो बाते रखी गई हैं उसमें संवेधना भी है संकल्प भी है सहनुभूती भी है और सबका साथ सबका विकास के मंत्र को आगे बढ़ेना का उसमें तत्व देश यह देश भूरे दिन कितने ही क्यों न गए हो हम भावी पीडी के लिए कुछ न कुछ अच्छा करते रहेंगे यह सदन हमें वो प्रेणा देता रहेगा और हम सामोहिक संकल्प से सामोहिक शक्ति से उत्तम से उत्तम परणाम भारत के नवजवान पीडी के हाशा अक्रांक्षा के अनुसार करते रहेंगे इसी विश्वास के साथ फिर एक बार आपका भार प्रक्रत करता हूँ सबी माने सामसादों का आप आप प्रक्रत करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद